Hello everyone, welcome to NEET Guru classes. तो आज जो हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं ये है strategies for enhancement in food production. काफी अच्छा चैप्टर है, आसान चैप्टर है, ठीक है, और समझने वाली चीजें भी कई काफी ज्यादा हैं, तो आप अच्छे से बैठ के इस पूरे Mind Map को पढ़िएगा, ठीक। इसके अलावा NEET में मैच द कॉलम टाइप के क्वेश्चंस काफी आते हैं इस, इस चैप्टर से, ठीक। तो दो टेबल दी गई है NCERT में, मैं अभी दोनों टेबल आपको दिखाऊंगा और वो दो टेबल आपको अच्छे से याद रखनी होंगी, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं इसको पढ़ना। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊं एक चीज, कल मैंने अपना चैनल का एनालिटिक्स देखा था तो मुझे पता चला कि 70% से ज्यादा लोग जो मेरे वीडियोस को देखते हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को। तो मतलब 100 में से 70 लोग ऐसे हैं जो कि आते हैं वीडियो देख के चले आते हैं, ना लाइक ना शेयर ना सब्सक्राइब, कुछ नहीं। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आपसे कि सब्सक्राइब एटलीस्ट कर दिया करिए। मतलब 70% से ज्यादा लोग बिना सब्सक्राइब किए चले आते हैं, फिर सिर्फ वीडियो देख के चले आते हैं। तो एटलीस्ट सब्सक्राइब कर दिया करिए, क्योंकि सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तो मेरा भी मोटिवेशन बढ़ता है, मैं वीडियो थोड़ा ज्यादा बनाने की सोचता हूँ, ठीक है। ऐसे चैनल नॉर्मली इनर्ट पड़ा होता है तो फिर मजा नहीं आता, ठीक। तो एटलीस्ट सब्सक्राइब कर दिया करिए। वैसे आपका मन, जो आपका मन करे करिए चाहे ना करिए, लेकिन एटलीस्ट कर दिया करिए तो अच्छा लगेगा मुझे, ठीक। ठीक है, तो शुरू करते हैं पढ़ना। तो सबसे पहले चैप्टर का नाम समझ लो, strategies for enhancement in food production, यानी फूड प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, एनहेंस करने के लिए जो हम स्ट्रेटेजीज यूज करेंगे, जो तरीके हम यूज करेंगे वो चैप्टर में पढ़ने हैं हमको। सबसे पहला तरीका एनिमल हस्बेंड्री है। एनिमल हस्बेंड्री में एनिमल्स का यूज किया जाता है, ब्रीड किया जाता है लाइव स्टॉक को। लाइव स्टॉक जैसे खाने वाले जो एनिमल्स है जिनको हम खाते हैं, ठीक है, जैसे शीप, काउ, पोल्ट्री, इन सबको इन लाइव स्टॉक कहते हैं, ठीक। तो इनको ब्रीड किया जाता है। फिर फिशरीज भी आती हैं। फिशरीज मतलब मछली पालन। अच्छा, फिशरीज में कई चीजें होती हैं, जैसे कि फिश का पालन करना, मोलस्क को और क्रस्टेशियंस को भी पालन करना, ठीक है। तो ऐसा नहीं फिशरीज में सिर्फ मछली पालन ही आता, मछली के अलावा मोलस्क और क्रस्टेशियंस को ब्रीड किया जाता है, ठीक। मोलस्क में सेलफिश आती है और क्रस्टेशियंस में प्रॉन और क्रैब भी आते हैं, तो ये दोनों भी खाए, खाए जाते हैं, ठीक है। तो मतलब ह्यूमंस लगभग पूरी दुनिया ही खा रहे हैं, तो ये सारी चीजें भी खाते हैं। तो ये याद रखिएगा, NCERT ने ये एग्जांपल लिख के रखा है, तो आपको ये याद रखना है कि मोलस्क में सेलफिश खाई जाती है और क्रस्टेशियंस में प्रॉन और क्रैब एक्सेट्रा, ये चीजें भी ब्रीड की जाती हैं और खाई जाती हैं, ठीक। अब इंडिया और चाइना इन दोनों को मिला के टोटल 70% है ऑफ वर्ल्ड लाइव स्टॉक का, यानी कि दुनिया के जितने भी जानवर हैं, जितने भी लाइव स्टॉक हैं, उनका 70% भारत और चाइना को मिला के है। लेकिन इंडिया और चाइना का जो कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ 25% है, मतलब खाने में। यानी लाइव स्टॉक हमारे पास 70% है, लेकिन हम सिर्फ 25% लाइव स्टॉक को खाने के लिए यूज करते हैं, तो ये काफी कम है। NCERT का ये डेटा याद रखिएगा। हालांकि कुछ लोग सोचते हैं ये खराब बात है कि कंट्रीब्यूशन हमारा कम है, लेकिन ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैं वेजिटेरियन हूं तो मुझे अच्छा लगता है ये, और भी कम होना चाहिए बल्कि। खैर, आपको डेटा याद रखना है, आपको कोई मतलब नहीं कम होना चाहिए ज्यादा होना चाहिए। दूसरा आता है डेयरी फार्म मैनेजमेंट। तो डेयरी फार्म मैनेजमेंट में हम आ, क्या करते हैं, for milk and its product, milk और उसके प्रोडक्ट्स के लिए आ, जानवरों को पालते हैं, जैसे काऊ हो गया, आ, मतलब गाय, भैंस और बकरी, इन इनको पालते हैं, ठीक है।
Yield depends on quality of breed. यहाँ पे जो यील्ड होती है, यील्ड मतलब पैदावार, वो क्वालिटी ऑफ ब्रीड पे डिपेंड करती है, मतलब ब्रीड जो है वो किस क्वालिटी के है इस चीज पे डिपेंड करती है, तो ये याद रखिएगा, ठीक। फिर आते हैं पोल्ट्री फार्म मैनेजमेंट। पोल्ट्री जो होता है इसको मुर्गी पालन कॉमनली कहा जाता है इंडिया में, ठीक है। इसमें बर्ड्स हम पालते हैं किस चीज के लिए, एग्स और मीट के लिए, अंडे के लिए या फिर मीट के लिए हम इनको बर्ड पालते हैं यहाँ पे। अब क्या क्या पाला जा सकता है, include chicken, goose, duck, turkey etcetera, ये सारी बर्ड्स जो हैं वो मतलब पोल्ट्री फार्म मैनेजमेंट में पाली जाती हैं, ठीक है। फिर आपको दो ब्रीड के बारे में याद रखना है, एक है लेगहॉर्न, एक है जर्सी। लेगहॉर्न जो है ये इंप्रूव्ड ब्रीड है चिकन की, और जो जर्सी जो है ये इंप्रूव्ड ब्रीड है काउ की। इंप्रूव का मतलब होता है कि ज्यादा अच्छी, अच्छा अच्छी किस सेंस में, जैसे काउ जो है वो दूध देती है तो जर्सी जो है वो ज्यादा दूध देती है, ऐसी ब्रीड है, ठीक है। अब चिकन से जनरली हमको मीट मिलता है, तो जो लेग हॉर्न होगा ये ज्यादा थोड़ा टग, मतलब थोड़ा तगड़ा होगा, तो इस वजह से ज्यादा मीट देगा, इस वजह से थोड़ा इंप्रूव्ड ब्रीड है, ठीक। तो ये दोनों ब्रीड आपको याद रखनी है। लेग हॉर्न जो है वो चिकन की है, जर्सी जो है काउ की है, ठीक। फिर आते हैं ब्रीडिंग पे। ब्रीडिंग का टॉपिक काफी अच्छा है, काफी इंपॉर्टेंट है और इसको अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि जनरली आपको समझ में नहीं आता है। मैं आपको पूरी तरीके से यहाँ समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। ब्रीडिंग जो होता है इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक को कहते हैं इन ब्रीडिंग और एक को कहते हैं आउट ब्रीडिंग। अब इन ब्रीडिंग पहले पढ़ते हैं। इसमें mating closely related individuals, closely related individuals को मेट किया जाता है with in same breed for चार से छह जनरेशन, जो कि चार से छह जनरेशन में एक ही ब्रीड में मतलब रहे हो, ठीक है। तो ऐसे एनिमल्स को मतलब लगातार चार से छह जनरेशन लगातार हम क्या करते हैं, सेम ब्रीड के एनिमल्स को मेटिंग कराते हैं, ठीक है। इससे इंक्रीजेस होमोजाइगोसिटी, होमोजाइगोसिटी बढ़ती है। होमोजाइगोसिटी मतलब एक तरह के एनिमल्स होते जाते हैं, ठीक है, मतलब कॉमन कैरेक्टर्स बहुत ज्यादा होते जाते हैं। इसके अलावा develops pure line, pure line भी यही कहा जाता है, होमोजाइगोसिटी ही प्योर लाइन है, मतलब समझ लीजिए प्योर लाइन मतलब एक ही प्योर कैरेक्टर दिखने लगता है, ठीक है। तो क्योंकि हम एक ही तरह के एनिमल्स को मेट करा रहे हैं तो वो प्योर लाइन डेवलप कर लेंगे। इसके अलावा कंटिन्यूड ब्रीडिंग जो है वो रिड्यूसेस फर्टिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी। अगर कंटिन्यू हम कर रहे हैं इन ब्रीडिंग, लगातार हम इन ब्रीडिंग कराते रहें तो इससे क्या होता है, फर्टिलिटी और प्रोडक्टिविटी कम होने लगती है, ठीक है, क्योंकि कहीं से वेरिएशन नहीं आ रहा, हम एक ही तरह के जानवर को मेट कर रहे हैं तो वेरिएशन जब आ नहीं रहा तो क्या होता है, धीमे धीमे क्या होता है, फर्टिलिटी और प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है, और इसको कहते हैं inbreeding depression. Inbreeding depression सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला टॉपिक है ब्रीडिंग का, तो याद रखिएगा इनब्रीडिंग डिप्रेशन क्या होता है, फर्टिलिटी और प्रोडक्टिविटी का कम हो जाना। क्यों होता है, लगातार इन, इनब्रीडिंग कराने की वजह से, ठीक। तो ये हो गया इनब्रीडिंग। आउट ब्रीडिंग आते हैं। आउट ब्रीडिंग जो होता है वो तीन तरह का होता है, आउट क्रॉसिंग, क्रॉस ब्रीडिंग और inter specific hybridisation. Out crossing को क्या कहते हैं, सेम ब्रीड। अच्छा, कई बार आप सोचते हैं कि आउट क्रॉसिंग मतलब जो आउट ब्रीडिंग होता है इसमें ब्रीड बदल दी जाती है, तो ऐसा हर एक में नहीं है। जैसे जो आउट क्रॉसिंग है इसमें सेम ब्रीड को मेट, मेट कराया जाता है, ठीक है, मतलब एक ही ब्रीड के बीच में मेटिंग होती है। No common ancestor for four to six generation, लेकिन ये हम चीज ध्यान रखते हैं कि पिछले चार से छह जनरेशन में जो जो दो इंडिविजुअल्स को हम मेट करा रहे हैं उनके पिछले चार से छह मतलब जनरेशन में कोई भी कॉमन एंसेस्टर ना रहा हो, ठीक है।
फिर ओवरकम इन ब्रीडिंग डिप्रेशन, ये देखो ये इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है कि आउट क्रॉसिंग जो है वो इन ब्रीडिंग डिप्रेशन को ओवरकम करता है, यानी खत्म करता है, ठीक है। तो इन ये क्वेश्चन कई बार NEET में आया है कि इन ब्रीडिंग डिप्रेशन को कौन खत्म करता है, तो आउट क्रॉसिंग कराता है, ठीक है। आउट क्रॉसिंग कराने से इन ब्रीडिंग डिप्रेशन जो होता है ये चीज खत्म होता है। फिर आते हैं क्रॉस ब्रीडिंग। क्रॉस ब्रीडिंग क्या होता है? बिटवीन डिफरेंट ब्रीड। यहाँ पे हमने ब्रीड बदल दी, तो यहाँ पे हम सेम ब्रीड में क्रॉसिंग करा रहे थे, यहाँ पे हम ब्रीड जो है वो चेंज कर दे रहे हैं, ठीक है। इसका एक एग्जांपल है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हिजारडेल। हिजारडेल किसको किसको क्रॉस करके मतलब बनाया गया है? बीकानेरी ईव्स और मेरिनो रेम्स। ये दोनों शीप हैं, शीप मतलब भेड़। तो ये दोनों भेड़ थी, एक को कहते हैं बीकानेरी ईव्स और एक को कहते हैं मेरिनो रेम्स, और इन दोनों को क्रॉस करा के हिजारडेल नाम की एक शीप पैदा की गई थी, मतलब बनाई गई थी, जो कि काफी अच्छी थी। तो ये एग्जाम्पल किसका है? क्रॉस ब्रीडिंग का है। तो कई बार एग्जाम्पल मतलब क्वेश्चन आता है कि हिजारडेल जो है वो किस टेक्निक से डेवलप की गई है, किस ब्रीडिंग से डेवलप की गई है, तो क्रॉस ब्रीडिंग से डेवलप की गई है, ठीक है। तो फिर आते हैं तीसरे नंबर पे इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन। अब यहाँ पे देखिए स्पेसिफिक आ रहा है, स्पेसिफिक यहाँ पे स्पीसीज को शो करता है। तो यहाँ पे डिफरेंट स्पीसीज को हम मेट कराते हैं, मेटिंग डिफरेंट स्पीसीज, यानी टोटल स्पीसीज ही हमने बदल दी। एग्जाम्पल है म्यूल। म्यूल जो होता है इसको हिंदी में खच्चर कहते हैं। मेल डंकी और फीमेल हॉर्स, यानी मेल गधा और फीमेल घोड़ा, इन दोनों को हम जब मेट कराते हैं तो हमें म्यूल मिलता है, ठीक है। तो ये इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन का एग्जांपल है। यहाँ पे हमने देखिए स्पीसीज बदल दी, एक डंकी लिया एक घोड़ा लिया, दोनों अलग अलग स्पीसीज हो गई, ठीक। तो अलग अलग स्पीसीज जब हम मेट कराते हैं तो इसको इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन कहा जाता है। तो ये ब्रीडिंग का टॉपिक था, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से याद रखिएगा। फिर आते हैं, अच्छा टोटल तीन पेज का Mind map है तो बाकी दो पेज मैं हटा देता हूँ अभी। फिर आते हैं यहाँ पे बी कीपिंग। बी कीपिंग में ऑब्वियसली बी मतलब होता है हनी बी, यहाँ पे कहा गया है। और हनी बी जो होती है, बी कीपिंग जो होती है, इसको एपीकल्चर कहते हैं। एपीकल्चर मतलब जो हनी बी का मतलब कल्चर होता है, साइंटिफिक साइंटिफिक टर्म है बेसिकली, मधुमक्खी पालन जो होता है उसी को एपीकल्चर कहते हैं, ठीक है। मधुमक्खी को रखना या पालना इसे कहते हैं बी कीपिंग। अब मोस्ट कॉमन जो मधुमक्खी है इंडिया में जो पाई जाती है ये है एपिस इंडिका। तो सबसे ज्यादा कॉमन NCERT ने क्वेश्चन पूछा है कई बार कि सबसे ज्यादा कॉमन जो मतलब मधुमक्खी की स्पीसीज है वो कौन सी है, वो है एपिस इंडिका, ठीक है। तो ये सबसे ज्यादा कॉमन मधुमक्खी की स्पीसीज है। फिर आते हैं हनी बी के ए, मतलब क्या क्या मिलता है हनी बी से। तो हनी बी से हमें हनी मिलता है, तो शहद मिलता है और बीज वैक्स मिलता है, यानी मोम मिलता है, ठीक है। ये जो बीज वैक्स है यानी मोम है, इसको हम कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में यूज करते हैं और पॉलिशिंग में यूज करते हैं। पॉलिश जो बनाने में, जूते की पॉलिश जो होती है उसको बनाने में भी ये बीज वैक्स यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों चीजें हमें हनी बी से मिलती है।
फिर फिशरीज में एक टॉपिक मैंने यहाँ रखा है, वैसे तो हम फिशरीज यहाँ ऊपर पढ़ चुके हैं यहाँ पे, लेकिन एक टॉपिक छोड़ गया था तो इसको यहाँ पे एक्चुअली NCERT हर चीज एकदम लाइन से नहीं लिखता है, हो सकता है एक ही चीज वो शुरुआत में लिखे और उसी का रिलेटेड चीज आखिरी में एकदम लिख दे, तो इस वजह से कभी-कभी चीजों को अलग-अलग लिखना पड़ जाता है। तो जो फिशरीज हैं, फिशरीज में एक और चीज आपको याद रखनी है, फ्रेश वाटर फिश और मैरीन फिशेस के नाम, ये कई बार एग्जाम पर मतलब आ चुके हैं, NEET में कई बार पूछे गए हैं। तो फ्रेश वाटर फिश तीन आपको याद रखनी है, रोहू, कैटला और कॉमन कार्प, ये तीनों फ्रेश वाटर फिश हैं। और मैरीन फिशेस में चार आपको याद रखनी है, सार्डिन, हिल्सा, मैकरल और प्रॉम्फ्रेट्स, ये चारों क्या है, मतलब मैरीन फिश हैं, ठीक है, खारे पानी वाली फिशेस हैं। तो ये दोनों तरह की फिश जो है ये आपको ध्यान रखनी है। कई बार NEET में पूछा गया है कि मतलब एक फिश का नाम देते हैं जैसे हिल्सा, ये मैरीन है या फ्रेश वाटर है, तो आपको पता होना चाहिए कि मैरीन है, इस टाइप से, ठीक है। तो ये था हमारा पहला पेज, और इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है ब्रीडिंग और ये फिशरीज, ये दोनों आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। फिर आते हैं अब हम दूसरे पेज पे। तो ये आ गया हम अपने दूसरे पेज पे, और सबसे पहला ही टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, मल्टीपल ओवल्यूशन एम्ब्रियो ट्रांसफर या फिर मोएट कहते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल में, मतलब इसमें एग्जाम में आपको इसका फुल फॉर्म ही याद होना चाहिए। तो मोएट का फुल फॉर्म क्या होता है, मल्टीपल ओवल्यूशन एम्ब्रियो ट्रांसफर, ठीक है। किस लिए यूज करता है, हर्ड इंप्रूवमेंट के लिए। हर्ड मतलब पूरा ग्रुप, मतलब किसी एनिमल का पूरा ग्रुप जो है उसको अगर इंप्रूव करना है तो हम इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल NCERT ने दिया है काऊ का, तो मतलब कैसे काम करता है ये भी आपको पता होना चाहिए। कभी-कभी NCERT इस चीज पे क्वेश्चन पूछ लेता है कि मल्टीपल एवोल्यूशन एम्ब्रियो ट्रांसफर में मतलब कौन से स्टेप्स होते हैं या किस टाइप से काम करता है। इसी वजह से मैंने आपको सारे स्टेप यहाँ पे लिख दिए हैं। तो जैसे एक काऊ हमने ली, काऊ को क्या करेंगे, एक हार्मोन देंगे, given a hormone with FSH like activity. एक हार्मोन देंगे जिसकी एक्टिविटी कैसी होगी, एफएसएच की तरह, यानी फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन की तरह। अब एफएसएच क्या करता है, फॉलिकल्स को मैच्योर कर देता है। तो दूसरा स्टेप देखिए, follicle maturation and super ovulation. अब एफएसएच वाला हार्मोन जब हम देंगे तो फॉलिकल मैच्योरेशन हो जाएगा और सुपर ओवल्यूशन। सुपर ओवल्यूशन मतलब क्या होता है, production of six to eight egg per cycle. Normally क्या होता है कि एक एग बनता है पर साइकिल, मतलब टोटल वन एग बनता है एक साइकिल में, लेकिन सुपर एवोल्यूशन को जैसे एक के बजाय छह से आठ एग हर साइकिल में बनता है, तो इसको कहते हैं सुपर एवोल्यूशन, ठीक है। अब टोटल छह से आठ एग बन गया। अब एक ही काऊ के अंदर छह से आठ बच्चे तो पैदा नहीं हो सकते, मतलब नहीं बढ़ सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, ये छह से आठ एग जो है, cow is mated with elite bull और आर्टिफिशियली इंसेमिनेटेड। अब एग तो हमें मिल गया, अब इस काऊ को हम क्या कराएंगे, मेट कराएंगे, मतलब इसकी मेटिंग कराएंगे एक इलाइट बुल। इलाइट मतलब होता है अच्छे बुल से, जो कि स्ट्रांग हो, अच्छा हो, ठीक है, इलाइट बुल से, या फिर आर्टिफिशियली इंसेमिनेट करेंगे, ठीक है, या फिर आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करेंगे इसका।
और जब इसका मतलब ये एग और यहाँ पे बुल से स्पर्म मिल जाएगा, इन दोनों का फ्यूजन होगा तो फर्टिलाइजेशन होगा और फर्टिलाइज्ड एग्स जो बनेंगे इनको रिमूव कर दिया जाएगा, यानी निकाल लिया जाएगा। किस स्टेज पे? 8 टू 32 सेल स्टेज, 8 से 32 सेल स्टेज पे इनको निकाल लिया जाएगा एग्स जो बनेंगे, ठीक है। मतलब जो हमारा जाइगोट और एम्ब्रियो बनने लगेगा उसको 8 से 32 सेल स्टेज पे निकाल लिया जाएगा। और फिर इसको बाद transfer to surrogate mother. Surrogate मतलब कोई ऐसी काउ, मतलब कोई दूसरी काउ में ट्रांसफर कर दिया जाएगा बेसिकली। तो हमने एक काउ के अंदर सुपर ओवल्यूशन करा दिया जिससे 6 से 8 एग बन गए। अब उन 6 से 8 एग को हम 8 से 32 सेल स्टेज जब आएगी उनकी तो हम निकाल लेंगे और अलग अलग काउज में डाल देंगे। मान लीजिए टोटल 6 एग बने थे तो 6 ऑब्वियसली 6 एम्ब्रियो बनेंगे, तो 6 एम्ब्रियो को हम निकाल लेंगे और 6 अलग अलग काउ में डाल देंगे। तो इससे क्या होगा कि सरोगेट मदर जो होगी वो मतलब उससे अच्छा एक मतलब एक अच्छी क्वालिटी का जो ऑफ स्प्रिंग होगा वो बनेगा। तो ये होता है मोएट यानी मल्टीपल ओवल्यूशन एम्ब्रियो ट्रांसफर, ठीक है। तो अब आते हैं दूसरा प्लांट ब्रीडिंग पे। तो मतलब एनिमल्स के बारे में ये सारी चीजें थी। प्लांट ब्रीडिंग पे आते हैं और प्लांट ब्रीडिंग पे यहाँ पे मैंने कुछ छोड़ दिया था, अभी मैं लिख दे रहा हूँ। अभी देखिए प्लांट ब्रीडिंग जो होती है ये लिखा है NCERT ने dates back to 9000 to 11000 years ago. तो यहाँ पे बेसिकली लिखना है 11000, ठीक है, ये 11 लिखा हुआ है, इसी वजह से मैंने यहाँ पे छोड़ दिया था। अभी मैं इसको बाद में सही कर दूंगा। अभी आप समझ लीजिए 9000 से 11000 ईयर्स एगो का मतलब 9000 से 11000 साल पहले से हम प्लांट ब्रीडिंग कर रहे हैं, ठीक है। डेट्स बैक मतलब इस समय से हम कर रहे हैं, लगभग 9000 साल पहले से हम प्लांट ब्रीडिंग कर रहे हैं, nine nine thousand to eleven thousand years ago. अब इसमें स्टेप्स आपको याद रखने हैं, 4 स्टेप होते हैं। कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी मतलब हम अलग अलग तरह के वैरायटी कलेक्ट करते हैं प्लांट की, ठीक है। मतलब एक मान लीजिए एक जंगली वैरायटी कलेक्ट कर ली, एक माउंटेन्स पे उगने वाली कलेक्ट कर ली, एक नॉर्मल वैरायटी कलेक्ट कर ली, इस तरह से अलग अलग वैरायटी हम कलेक्ट करते हैं। तो पहला स्टेप यही रहता है कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी। दूसरा स्टेप होता है evolution and selection of parent. अब जब हमने कई सारी वैरायटी कलेक्ट कर ली है तो उसमें हम एवोल्यूएट करते हैं। एवोल्यूएट मतलब होता है उसको चेक करते हैं कि कौन सी अच्छी है, कौन सी खराब है, किसमें कौन से कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, जो कि हम यूज कर सकते हैं। और इसके बेसिस पे हम सेलेक्ट करते हैं पेरेंट्स को, मतलब जो हमें सबसे अच्छा मिलेगा इन वैरायटी, जितनी भी हमने वैरायटी कलेक्ट की है इसमें जो सबसे अच्छा मिलेगा पेरेंट उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, cross hybridization among selected parent, जो है हमने वो सेलेक्ट किया है पेरेंट्स को उनके बीच में क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद क्या करेंगे, selecting and testing of superior progeny. अब हाइब्रिडाइजेशन होगा, उसके बाद प्रोजनी बनेगी। फिर प्रोजनी में हम देखेंगे जो अच्छी प्रोजनी होगी, सबसे अच्छी प्रोजनी, जिसमें जैसे मान लीजिए हमें डिसीज से रेजिस्टेंस चाहिए, इसके अलावा हमें मतलब आ, क्या कहते हैं ड्रॉट रेजिस्टेंस चाहिए। तो इस इस टाइप से हम चेक करेंगे कि जो सबसे अच्छी प्रोजनी है, जो कम पानी में उग सके, डिसीज ना हो जिसके अंदर, ये इस टाइप से हम सुपीरियर प्रोजनी चेक करेंगे और उसको सेलेक्ट करके टेस्ट करेंगे, ठीक है। फिर टेस्टिंग, रिलीज एंड कमर्शियलाइजेशन। अब जो सबसे सुपीरियर प्रोजनी हमें मिलेंगी उसी का हम टेस्ट करेंगे, उसी को रिलीज कराया जाएगा, उसी का कमर्शियलाइजेशन कराया जाएगा। कमर्शियल मतलब बेचा जाएगा, अलग अलग जगहों पे उगाया जाएगा उसको, ठीक। तो ये चार स्टेप होते हैं प्लांट ब्रीडिंग के। अब इसी स्टेप में आपको बताया गया है germ plasm collection. Germ plasm collection क्या होता है? Entire collection of all varieties with diverse alleles. हमने पहला स्टेप क्या किया था? वेरिएबिलिटी कलेक्शन की थी, मतलब हजारों तरह की वैरायटीज हमने कलेक्ट की थी और इसी को कहते हैं, हजारों नहीं मतलब सैकड़ों तरह की वैरायटीज हमने कलेक्ट की थी और इसे कहते हैं जर्म प्लास कलेक्शन। मतलब अलग अलग तरह की वैरायटीज का जो कलेक्शन होता है उसको हम जर्म प्लास कलेक्शन कहते हैं बेसिकली, ठीक है। तो ये आपको NCERT में जिस हिसाब से दिया है आपको समझ में नहीं आता तो आप सीधी सी भाषा में याद रखिए, जितनी भी हमने वैरायटीज कलेक्ट की हैं सब में अलग अलग एलील्स हैं, अलग अलग कैरेक्टर्स हैं, अलग अलग मतलब खासियत है और उसी को कहते हैं हम जर्म प्लास कलेक्शन, उसी कलेक्शन को अपने, ठीक है। तो ये होता है जर्म प्लास कलेक्शन। फिर आते हैं नीचे और पढ़ते हैं थोड़ा सा एग्रीकल्चर के बारे में। एग्रीकल्चर जो होता है वो हमारे देश का 33% जीडीपी एग्रीकल्चर से आता है और 62% एम्प्लॉयमेंट जो हमारे भारत का है वो एग्रीकल्चर में है, ठीक है। ये काफी अच्छे नंबर्स हैं, इसका मतलब इसको आपको ध्यान में रखना है, NCERT मतलब NEET में डायरेक्ट पूछा जाता है ये क्वेश्चन। फिर आते हैं ग्रीन रेवोल्यूशन पे। ग्रीन रेवोल्यूशन काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले मिड 1960 में शुरू हुआ था, यही इंपॉर्टेंट है। NEET में पूछा गया है कि कब शुरू हुआ था ग्रीन रेवोल्यूशन, तो इन मिड 1960, मतलब 1960 के बीच में लगभग शुरू हुआ था, ठीक। फिर इसमें आपको अलग अलग वैरायटीज दी गई हैं, मतलब कई तरह के, जैसे वीट दिया गया है, राइस दिया गया है, इसके अलावा मिलेट्स दिया गया है, शुगर केन दिया गया है, उसके बारे में आपको चीजें याद रखनी है, ठीक है। बेसिकली ये है। तो वीट के बारे में आपके क्या क्या याद रखना है, 11 मिलियन टन से 75 मिलियन टन ये हमने प्रोडक्शन बढ़ाया था। मतलब ग्रीन रेवोल्यूशन के पहले 11 मिलियन टन वीट पैदा होता था भारत में, ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद 75 मिलियन टन वीट भारत में पैदा होने लगा, ठीक है। तो डायरेक्ट NCERT मतलब NEET में क्वेश्चन आता है कि 11 मिलियन टन से 75 मिलियन टन टोटल वीट का प्रोडक्शन बढ़ गया। कभी कभी ये ये भी पूछा जाता है कितने गुना बढ़ा, तो लगभग सात गुना बढ़ गया थे, ठीक है। ग्यारह सत्ते सतहत्तर होता है, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, ठीक है। तो लगभग सात गुना ये बढ़ गया था, वीट का प्रोडक्शन हमारा बढ़ गया था। वीट की वैरायटीज जो यूज की गई थी ग्रीन रेवोल्यूशन के समय वो सोनालिका और कल्याण सोना यूज की गई थी, ये अच्छी वैरायटीज थी, ठीक। तो ये क्वेश्चन भी आता है कि सोनालिका और कल्याण सोना किसकी वैरायटी थी, तो वीट की वैरायटी थी। फिर आते हैं राइस पे। राइस जो होता है इसका प्रोडक्शन पहले 35 मिलियन टन था, उसके बाद 89.5 मिलियन टन हो गया था। तो ये याद रखिएगा 35 मिलियन से 89.5 मिलियन टन हो गया था। और इसकी वैरायटीज जो यूज की गई थी जया और रत्ना, जया और रत्ना दो वैरायटीज यूज की गई थी राइस की, ठीक है।
सेमी डॉर्फ वेराइटीज जो थी, सेमी डॉर्फ वीट, इसको नॉर्मन ई बोरलॉग ने डेवलप किया था, ठीक है। ये इन्होंने कहाँ पे डेवलप किया था? At International Centre for Wheat and Maize Improvement, Mexico. तो ये भी क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में कि International Centre for Wheat and Maize Improvement जो है वो कहाँ पे है, तो मैक्सिको में है, ठीक है। और यही मैक्सिको में ही इन्होंने नॉर्मन ई बोरलॉग ने सेमी डॉर्फ वेराइटीज डेवलप की थी, ठीक, वीट की। तो ये हो गया वीट और राइस के बारे में। अब आते हैं हम इधर शुगर केन के बारे में। तो शुगर केन जो है इसके दो, एक सेकंड, शुगर केन जो है इसकी दो वैरायटीज थी, सैक्रम बारबेरी और सैक्रम ऑफिसिनेरम। दोनों की अपनी अपनी क्वालिटी थी। सैक्रम बारबेरी जो थी वो नॉर्थ इंडिया में ग्रो करती थी, हालांकि इसका शुगर कंटेंट कम था, poor sugar content and yield, इसकी यील्ड भी कम थी, यील्ड मतलब होता है पैदावार, तो इसका शुगर भी इसमें कम होता था और पैदावार भी कम होती थी। हालांकि जो सैक्रम ऑफिसिनेरम था ये साउथ इंडिया में ग्रो करता था, इसकी थिक स्टेम होती थी, मतलब मोटी स्टेम होती थी और मोर शुगर होती थी, यानी इसकी यील्ड भी ज्यादा है और शुगर भी इसमें ज्यादा है। फिर क्या किया गया था, इन दोनों को क्रॉस कराया गया था और अच्छी वैरायटीज बनाई गई थी। तो बेसिकली हर जगह यही हो रहा है इस पूरे चैप्टर में, हम देख रहे हैं कि कौन सी वैरायटी में क्या क्वालिटीज हैं और फिर उनको क्रॉस करा के एक नई वैरायटी बनाने की कोशिश करते हैं जिसमें मतलब हमें क्वालिटीज अच्छे से देखने को मिले, कई कई क्वालिटीज एक ही वैरायटी में देखने को मिले, ठीक है। तो ये पूछ याद रखिएगा कि सैक्रम बारबेरी नॉर्थ इंडिया वाला था और सैक्रम ऑफिसिनेरम साउथ इंडिया वाला था। इसके अलावा सैक्रम बारबेरी में शुगर कंटेंट और यील्ड कम थी, जबकि सैक्रम ऑफिसिनेरम में शुगर कंटेंट भी ज्यादा था और यील्ड भी ज्यादा थी, यानी स्टेम थिक होती थी, ठीक है, मोटी मोटी स्टेम होती थी। फिर आते हैं मिलेट्स। मिलेट्स जो होता है जैसे मेज, ज्वार, बाजरा, इन सबको मिलेट्स कहते हैं, ठीक है। इनका वैरायटीज जो डेवलप की थी बेसिकली वाटर रेसिस्टेंट वैरायटीज थी। वाटर अगर कम रहेगा तो तो भी ये अच्छे से ग्रो कर जाएंगी। तो इस वजह से क्या कहते हैं, varieties resistant to water stress, अगर वाटर की कमी हो गई तब भी ये अच्छे से ग्रो कर सकती हैं। तो मिलेट्स के बारे में यही आपको ध्यान में रखना है, ठीक। अब आते हैं यहाँ पे, अब ये जो सेक्शन है छोटा सा, ये NCERT ने बताया है कि कौन सी डिसीज किस ऑर्गेनिज्म से होती है, ठीक है। जैसे फंजाई से होने वाली तीन डिसीजेस बताई NCERT ने, brown rust of wheat, red rot of sugar cane, late blight of potato, ये तीनों फंजाई से होती है। NCERT ने इसके और इसके बारे में ये कुछ नहीं बताया कि किस फंजाई से होती है, हालांकि इसके बारे में बताया है। तो आपको भी इसके बारे में याद रखना है कि red rot of sugar cane Colletotrichum नाम का फंजाई होता है, उससे होती है। बाकी पहला और तीसरा किस फंजाई से होती है हमें ये नहीं मतलब, सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि फंजाई से होती है, ठीक। फिर है ब्लैक रॉट ऑफ क्रूसीफर जो कि बैक्टीरिया से होती है, और तीसरा है टोबैको मोज़ेक और टर्निप मोज़ेक जो कि वायरस से होती है, ठीक है। ये ये डिसीजेज आपको याद होनी चाहिए, ठीक। तो ये हो गया हमारा दूसरा पेज। तो ये हो गया हमारा पूरा दूसरा पेज। इसमें आपको मल्टीपल एवोल्यूशन, एम्ब्रियो ट्रांसफर जरूर याद रखना है, एग्रीकल्चर का परसेंटेज याद रखना है, और ग्रीन रेवोल्यूशन में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है वीट और राइस का कितने से कितना टन हो गया और कौन सी वेराइटी यूज की गई है, ठीक है। और शुगर केन के बारे में भी आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक। तो ये हो गया दूसरा पेज। अब आते हैं हम तीसरे पेज पे। तो ये है हमारा तीसरा पेज और इसमें छोटे छोटे कई टॉपिक्स हैं। और ये मैं बता दूं, इसके बाद मैं आपको टेबल बताऊंगा NCERT की कौन सी याद रखनी है, ठीक है। तो NCERT की टेबल वो आपको जरूर देखनी है और उसके बिना आपके क्वेश्चंस नहीं हो पाएंगे, ठीक। तो पूरा वीडियो देखिएगा अच्छे से, ठीक। या फिर अगर आपका मन नहीं है पूरा वीडियो देखने को तो आखिर में बढ़ा के वो टेबल जरूर देख लीजिए, देख लीजिएगा, ठीक। तो आते हैं सबसे पहले म्यूटेशन ब्रीडिंग पे। जो मूंग बीन है, यही एक एग्जांपल दिया गया है म्यूटेशन ब्रीडिंग का NCERT में। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि मतलब म्यूटेशन ब्रीडिंग कहाँ कराई गई थी, किस प्लांट में कराई गई थी, तो मूंग बीन में कराई गई थी। अब म्यूटेशन ब्रीडिंग के बाद मूंग बीन में रेजिस्टेंस आया था किससे, येलो मोज़ेक वायरस से और पाउडरी मिल्ड्यू से। तो इन दोनों से रेजिस्टेंस हो गई थी। रेजिस्टेंट मतलब येलो मोज़ेक वायरस अब उसका कुछ नहीं कर सकता था, ठीक है। तो बेसिकली यही हमें करना होता है कि कोई डिसीज से, किसी वायरस से, किसी बैक्टीरिया से किसी प्लांट को बचाना होता है। तो म्यूटेशन ब्रीडिंग जब कर, जब कराई गई थी मूंग बीन में, तो येलो मोज़ेक वायरस और पाउडरी मिल्ड्यू जो है, इन दोनों से ये रेजिस्टेंट हो गई थी, ठीक है। फिर NCERT बताया है कि हेरी लीफ जो होती है, हेरी लीफ मतलब कई सारी पत्तियां ऐसी होती हैं जिनमें छोटे छोटे हेयर्स देखने को मिलते हैं। ये काफी काम आते हैं, जैसे कॉटन में और वीट में देखा जाता है। कॉटन में हेरी लीफ की वजह से जैसिड्स नाम के जो छोटे इंसेक्ट्स होते हैं वो नहीं आते हैं, ठीक है। वीट में हेरी लीफ की वजह से सेरल वीट बीटल जो होता है वो नहीं आता है, ठीक, क्योंकि जो छोटे छोटे वो बाल होते हैं, बाल तरह के होते हैं, हेयर्स होते हैं, वो गड़ते हैं इन लोग के, इनके बॉडी पे जो है वो गड़ते हैं। इसी वजह से कॉटन और वीट में जैसिड और सेरल वीट बीटल इन सबसे रेजिस्टेंस मिलता है, ये सब नहीं आते हैं, ठीक है। फिर कई बार मतलब ये नेचुरल है, ये हमने कहीं हमने नहीं कराया है, ये ऑलरेडी था कॉटन में और वीट में, ये ऑलरेडी था, ठीक है। इसके अलावा high aspartic acid and low nitrogen and sugar, resistance to maize stem borer. जो मेज होता है इसमें हाई एस्पार्टिक एसिड होता है और नाइट्रोजन कंटेंट और शुगर कंटेंट जो होता है वो कम होता है। इससे क्या होता है, स्टेम बोरर जो होते हैं मेज के वो नहीं आते हैं। तो ये नेचुरल है, ये भी नेचुरल है, ठीक है। फिर एक स्पीसीज मतलब वो बताई गई, वैरायटी आपको बताई गई है परभनी क्रांति, काफी अच्छी है और काफी ज्यादा पूछी गई है। तो परभनी क्रांति जो है ये भिंडी की वैरायटी है और किस चीज से रेजिस्टेंट है, येलो मोज़ेक वायरस से। तो कई बार पूछा गया है कि परभनी क्रांति किसकी वैरायटी है और किससे मतलब रेजिस्टेंट है, तो येलो मोज़ेक वायरस से रेजिस्टेंट है। और कैसे मिला इसको रेजिस्टेंट, तो got resistance gene from its wild variety. तो बेसिकली भिंडी जो है इसकी एक वाइल्ड वैरायटी थी और उस वाइल्ड वैरायटी से जब इस नॉर्मल वैरायटी को क्रॉस किया गया तो परभनी क्रांति बनाई गई और परभनी क्रांति जो है वो येलो मोज़ेक वायरस से रेजिस्टेंट होती है, ठीक है। तो बेसिकली वाइल्ड वाली वैरायटी यानी जंगली वाली जो वैरायटी थी उसी से इसको जीन मिला है, रेजिस्टेंट वाला जीन मिला है, ठीक है। तो ये हो गया म्यूटेशन ब्रीडिंग का टॉपिक। फिर आते हैं अब आते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे NCERT ने कुछ डेटा दिया है जो कि आपको याद रखना है। पहला डेटा है थ्री बिलियन लोग ऐसे हैं जो कि हिडन हंगर से सफर करते हैं। हिडन हंगर मतलब इनके पास खाना तो है लेकिन उस खाने में विटामिन, प्रोटीन और माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी है, ठीक है। तीन बिलियन ऐसे लोग हैं। इसके अलावा 840 मिलियन ऐसे लोग हैं जिनके पास एनफ फूड ही नहीं है, मतलब खाने को मिलता ही नहीं, उनको खाना ही नहीं मिलता है, ठीक है, पेट भर के। तो ये दोनों डेटा आपको याद रखना है। इसके अलावा NCERT ने इसी डेटा को 25% लिखा है, मतलब NCERT ने एक तो नंबर में लिखा है कि तीन बिलियन और 840 मिलियन, और अगर उसी को परसेंट में आपसे पूछा है कि कितने परसेंट लोग यहाँ पे भूखे रह जाते हैं पूरी दुनिया में, तो 25% लोग आपको लिखना है कि 25% लोग ऐसे हैं जिनको या फिर खाना नहीं मिलता है या फिर खाना मिलता भी है तो वो विटामिन, प्रोटीन या माइक्रोन्यूट्रिएंट मतलब उसमें कम होते हैं। तो आपको दोनों डेटा याद रखना है, आपको नंबर वाला भी याद रखना है, आपको परसेंट वाला भी याद रखना है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर आते हैं बायोफोर्टिफिकेशन। अच्छा, बायोफोर्टिफिकेशन में पहले मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहता हूँ इसी के बारे में, हालांकि ये NEET से रिलेटेड नहीं है, मैं आपको लेकिन बताना चाहता हूँ फिर भी। मैं बताऊं, पिछले तीन चार साल से पूरी दुनिया में इतना खाना बन रहा है कि पूरी दुनिया का हम पूरे साल तक पेट भर सकते हैं, मतलब पूरी दुनिया में हर एक इंसान का पेट भरा जा सकता है, इतना खाना हम दुनिया में प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। इतना खाना हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, फिर भी 840 मिलियन लोग एनफ फूड नहीं है। अब ये नंबर और ज्यादा हो गया होगा, अब तो वन बिलियन हो गया होगा। ये 840 मिलियन जो NCERT का डेटा है ये काफी पुराना है, और तीन बिलियन जो है उनके पास हिडन हंगर की दिक्कत है। तो मतलब हम खाना इतना बना रहे हैं दुनिया में कि पूरी दुनिया को हम साल भर बिठा के खा खिला सकते हैं, ठीक है, और फिर भी हमारे पास 840 मिलियन लोग हैं जो कि भूखे सो जा रहे हैं। तो आप समझ लीजिए कितने, मतलब कितने ज्यादा इंटेलिजेंट लोग हैं दुनिया में, ठीक है। वही इंस्टाग्राम स्टोरी डालने वाले ये लोग होते हैं, इतना फूड वेस्ट हो करते हैं, इतना ज्यादा फूड वेस्ट, और फिर उसके बाद वो जब किसी भी चीज पे, किसी भी टॉपिक पे उनको ज्ञान देना होता है तो तुरंत आके रील बना देंगे, यूट्यूब पर वीडियो बना देंगे कि हाँ हम तो इसके खिलाफ हैं, उसके खिलाफ है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही, पागलपंथी और कुछ नहीं। इतना खाना हम वेस्ट करते हैं कि हम मतलब आप समझ लीजिए हमने पूरी दुनिया के लिए पूरा पर्याप्त खाना बना लिया है, फिर भी 840 मिलियन लोग भूखे सो रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यही तो हम इतना फूड वेस्ट कर रहे हैं जिसका कोई जवाब नहीं है, और इतना फूड वेस्ट करने के बाद भी ज्ञान देते हैं। ऐसे लोग हैं भारत में, मतलब पूरी दुनिया में ऐसे लोग हैं, पागल लोग। फिर आते हैं हम बायोफोर्टिफिकेशन पे। बायोफोर्टिफिकेशन जो होता है improving quality and quantity of nutrients in crop. इससे हम क्या कहते हैं कि बायोफोर्टिफिकेशन मतलब होता क्या है, किसी भी क्रॉप में हम न्यूट्रिएंट्स की क्वालिटी और क्वांटिटी को बढ़ा देते हैं। न्यूट्रिएंट्स जैसे प्रोटीन, विटामिन, इन सब की क्वालिटी और क्वांटिटी को बढ़ा देते हैं, ठीक है।
In 2000 maize hybrids develop, 2000 में हमने मेज की हाइब्रिड डेवलप की थी जिसमें क्या था, ट्वाइस अमाउंट ऑफ ट्रिप्टोफैन और लाइसिन। ट्रिप्टोफैन और लाइसिन क्या है, अमीनो एसिड है। तो अगर आपने बायोमोलिक्यूल्स वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आपको नहीं पता होगा, ठीक है। तो हमने 2000 में मेज की हाइब्रिड यानी ज्वार बाजरा इसकी हाइब्रिड हमने डेवलप की थी जिसमें दो गुना ट्रिप्टोफैन और लाइसिन का अमाउंट था, ठीक है। तो यानी हमने यहाँ पे क्वांटिटी बढ़ा दी है किस चीज की, न्यूट्रिएंट की। ये अमीनो एसिड्स हैं तो बेसिकली प्रोटीन बनाएंगे बॉडी में जाके, तो ये इसी को कहते हैं बायो फोर्टिफिकेशन। इसके अलावा एटलस 66 कई बार पूछा गया है, ये वीट की एक वैरायटी है जिसमें प्रोटीन कंटेंट हाई होता है। फिर आयरन फोर्टिफाइड राइस भी हमने बताया, मतलब आयरन फोर्टिफाइड मतलब आयरन की क्वांटिटी बढ़ा दी गई, कितने times, over five times of iron. मतलब हमने आयरन राइस की एक ऐसी वैरायटी डेवलप की जिसमें पांच गुना आयरन था, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है याद रखने के लिए। फिर आता है ये चीज, अब ये चारों मतलब आपको याद रखने हैं और किसी भी तरीके से आप याद रखिए, लेकिन NCERT में मतलब NEET में ज्यादा वैसे पूछे नहीं गए हैं, लेकिन कभी भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये चारों। जैसे विटामिन ए, विटामिन ए को मतलब यहाँ पे मैंने लिखा है कि कौन सा न्यूट्रिएंट है जो कि बढ़ाया गया है किस, और यहाँ पे लिखा है किस क्रॉप में बढ़ाया गया है। जैसे विटामिन ए को कैरेट, स्पिनच और पंपकिन, इन तीनों में विटामिन ए को काफी ज्यादा बढ़ाया गया है, ये फोर्टिफिकेशन के थ्रू, बायो फोर्टिफिकेशन के थ्रू, ठीक है। तो विटामिन ए के लिए कैरेट, स्पिनच और पंपकिन याद रखना है। विटामिन सी के लिए बिटर गार्ड, बथुआ, मस्टर्ड और टोमेटो याद रखना है। आयरन और कैल्शियम बढ़ाया गया है स्पिनच और बथुआ में, और प्रोटीन बनाया गया है बीन्स में। अब बीन्स कई तरह की आती हैं, जैसे ब्रॉड बीन्स, लबलब बीन्स, फ्रेंच बीन्स और गार्डन पीस, ठीक है। तो ये सारी बीन्स जो हैं इनमें प्रोटीन का कंटेंट बढ़ाया गया है, ठीक। तो ये आपको ध्यान में रखना है बायोफोर्टिफिकेशन में। बायोफोर्टिफिकेशन में ये खास कर याद रखिएगा, एटलस 66 वीट की वैरायटी है जिसमें हाई प्रोटीन कंटेंट है, प्रोटीन ज्यादातर है, ठीक। तो ये हो गया बायोफोर्टिफिकेशन, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। फिर आते हैं यहाँ पे, one kilogram of meat requires three to ten kilogram of grain. यहाँ पे अभी मैं सही कर दूंगा, यहाँ पे किलोग्राम लिखना मैं भूल गया था। तो अगर हमें एक किलो मीट बनाना है तो उसके लिए तीन से दस किलो ग्रेन हमें खर्च करना होगा। ग्रेन मतलब, मतलब जो हम काऊ को, जैसे हम चिकन बना रहे हैं तो जो हम मुर्गी को खिला रहे हैं वो हमें तीन सौ दस किलो लगभग मुर्गी खाएगी तो एक किलो मीट मुर्गी से मिलेगा, ठीक है। तो ये डेटा है और NCERT ने यही कहा है, मतलब कि जो मीट होता है उसके, उसको प्रोड्यूस कराने में बहुत ज्यादा ग्रेन्स लग जाते हैं। ग्रेन जैसे आट मतलब चावल हो गया और राइस हो गया, ये सब मतलब चावल राइस एक ही चीज होता है, वीट हो गया, ये सारी चीजें। फिर आते हैं सिंगल सेल प्रोटीन्स पे। सिंगल सेल प्रोटीन यानी एस सी पीज कहा जाता है। ये एक ऐसे माइक्रोब्स होते हैं जिनमें हाई न्यूट्रिएंट कंटेंट होता है, तो कंटेंट होता है। तो बेसिकली ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं जिनको हम खा सकते हैं और जिनमें न्यूट्रिएंट काफी ज्यादा होता है, इन्हीं को हम सिंगल सेल्ड प्रोटीन कहते हैं। सिंगल सेल्ड इसीलिए कहते हैं क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, तो इसलिए हम सिंगल सेल कहते हैं।
इसका एक NCERT ने एग्जांपल दिया है और काफी इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, आपको ध्यान रखना है। जैसे 250 किलोग्राम ऑफ काउ जो होती है, एक 250 किलो की काउ है, वो लगभग 200 ग्राम प्रोटीन मतलब प्रोड्यूस करती है, बनाती है। वहीं अगर हम 250 ग्राम मिथाइलोफाइलस और मिथाइलोट्रोपस नाम का एक बैक्टीरिया आता है उसको ले लें तो वो 25 टन ऑफ प्रोटीन बना सकता है। तो आप देख रहे हैं दोनों में डिफरेंस, 250 किलो की काऊ जो है वो 200 ग्राम प्रोटीन बना रही है, लेकिन 250 ग्राम मिथाइलोफाइलस मिथाइलोट्रोपस जो होता है वो 25 टन प्रोटीन बनाता है। तो इन दोनों में डिफरेंस आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। बना सकता है 25 टन ऑफ प्रोटीन बना सकता है, ऐसा नहीं हर बार ही बनाएगा, ठीक है। तो ये हो गया काऊ और मिथाइलोफाइलस मिथाइलोट्रोपस का कंपेरिजन, इसको ध्यान रखिएगा अच्छे से। अब हम आते हैं टिश्यू कल्चर पे। एक सेकंड, ज्यादा बड़ा हो गया। तो टिश्यू कल्चर क्या होता है? Making whole plants using explants. Explants का यूज करके पूरा प्लांट, पूरा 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 प्लांट बनाए हैं, इसे कहते हैं टिश्यू कल्चर। एक्स प्लांट मतलब प्लांट का वो पार्ट जो कि टिश्यू कल्चर में यूज किया जा रहा है। जैसे अगर हम रूट का यूज करके प्लांट बना रहे हैं तो रूट एक एक्स प्लांट है। अगर हम लीफ का यूज करके प्लांट बना रहे हैं तो लीफ एक एक्स प्लांट है। अगर हम स्टेम का यूज करके प्लांट बना रहे हैं तो जो स्टेम है वो एक एक्स प्लांट है, ठीक है। तो ये हम टिश्यू कल्चर में करते हैं कि पूरा पूरा प्लांट हम बनाते हैं एक्स प्लांट्स का यूज करके। फिर NCERT एक टर्म बताता है टोटीपोटेंसी, काफी काम आएगा आगे चल के ये टर्म, और इसको यहीं पे याद रखिएगा अच्छे से। टोटीपोटेंसी क्या होता है? Capacity to regenerate whole plant from cell या फिर एक्स प्लांट। सेल से या फिर एक्स प्लांट से पूरा पूरा प्लांट जनरेट कर लेना, इसकी कैपेसिटी जो होती है इसी को कहते हैं टोटीपोटेंसी। बेसिकली एक अकेली सेल है, उस एक, एक अकेली सेल से अगर हम पूरा पूरा ऑर्गेनिज्म बना दें तो इसे कहते हैं टोटीपोटेंसी, ठीक है। फिर है माइक्रो प्रोपोगेशन। माइक्रो प्रोपोगेशन क्या होता है? Producing thousands of plants using tissue culture. Tissue culture का यूज करके अगर हम हजारों प्लांट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसको कहते हैं माइक्रो प्रोपोगेशन, ठीक है। तो और ये क्या होता है? These plants are identical to parent. Tissue culture में जो हम प्लांट्स बनाते हैं वो पेरेंट के आइडेंटिकल होते हैं, क्योंकि देखिए टिश्यू कल्चर एक तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, ठीक है। हम यहाँ पे कहीं क्रॉस नहीं करा रहे हैं, कहीं भी ब्रीडिंग नहीं करा रहे हैं, यहाँ पे हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, एक प्लांट ले रहे हैं, उस प्लांट को पूरा का पूरा डेवलप कर दे रहे हैं। तो ये एक तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। और जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होंगे तो ऑफ स्प्रिंग जो बनेंगे वो आइडेंटिकल होंगे। आइडेंटिकल मतलब उनमें वेरिएशन नहीं होगा। और जो ये माइक्रो प्रोपोगेशन या फिर टिश्यू कल्चर से जो हमें ऑफ स्प्रिंग मिलते हैं इसको हम कहते हैं सोमा क्लोन्स। तो सोमा क्लोन्स बेसिकली क्या है, माइक्रो माइक्रो प्रोपोगेशन में जो ऑफ स्प्रिंग बनते हैं टिश्यू कल्चर में, आप दोनों लिख सकते हैं, माइक्रो प्रोपोगेशन में या फिर टिश्यू कल्चर में, इन दोनों में जो ऑफ स्प्रिंग बनते हैं वो सोमा क्लोन्स होते हैं, ठीक है। फिर आखिरी पॉइंट है to get virus free plant from a disease plant. कई बार ये पूछा गया है NEET में, और मतलब काफी आसान क्वेश्चन होता है कि अगर हमें एक प्लांट है जिसको जिसको डिसीज है, वायरस की डिसीज है, और हमें उस प्लांट से वायरल फ्री प्लांट बनाना है, वायरस फ्री प्लांट बनाना है, तो हम क्या यूज कर सकते हैं, तो हम मेरिस्टेम यूज कर सकते हैं। मेरिस्टेम आपको पता है लगातार डिवाइड करता रहता है, तो इस ये जो मेरिस्टेम्स की सेल्स होती हैं इनमें वायरस प्रोबेबली नहीं होता है, ज्यादातर मैक्सिमम केसेस में इसमें वायरस जा ही नहीं पाता क्योंकि ये लगातार डिवाइड करती रहती है। तो अगर हमें वायरस फ्री प्लांट चाहिए किसी एक डिसीज प्लांट से, तो हम मेरिस्टेम को कल्चर कर सकते हैं। मेरिस्टेम से क्या करेंगे हम, यही करेंगे टिश्यू कल्चर। तो मेरिस्टेम का यूज करके टिश्यू कल्चर कर लेंगे तो हम वायरस फ्री प्लांट मिल जाएगा। अब आते हैं आखिरी टॉपिक पे जो कि है सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन। सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? Isolated protoplast from different varieties is fused. हम क्या करते हैं, अलग अलग वैरायटीज लेते हैं, उसका प्रोटोप्लास्ट निकाल लेते हैं। प्रोटोप्लास्ट है, ठीक है, तो प्रोटोप्लास्ट हम निकाल लेते हैं और उसको फ्यूज कर देते हैं। फ्यूज मतलब उसका हाइब्रिडाइजेशन करा देते हैं बेसिकली। और जो हाइब्रिड्स बनते हैं इसमें, मतलब प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज करके जो हाइब्रिड्स बनते हैं उसको हम सोमैटिक हाइब्रिड कहते हैं, और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं, ठीक है। तो बेसिकली सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन में क्या मिलता है, सोमैटिक हाइब्रिड्स मिलते हैं, ये याद करना है। इसका एग्जाम्पल काफी अच्छा है, NCERT ने दिया है कि टोमेटो और पोटैटो को, इन दोनों को एक बार क्रॉस कराया गया था सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन का यूज करके, और जो बना उसको हमने नाम दे दिया पोमैटो, ठीक है। तो टोमेटो पोटैटो को क्रॉस कराया और पोमैटो बना दिया। हालांकि ये अच्छी तरीके से क्रॉस नहीं हो पाया और डिडंट हैड डिजायरेबल कैरेक्टर्स, और जो पोमैटो बना था इसमें अच्छे कैरेक्टर्स नहीं थे, जो हमें कैरेक्टर्स चाहिए थे टोमेटो पोटैटो के जो कैरेक्टर्स हमें चाहिए थे वो कैरेक्टर्स पोमैटो में थे नहीं। तो ये बेसिकली एक फेल्ड एक्सपेरिमेंट था, फेल हो गया था। तो ये NCERT ने दिया है कि इस तरीके से भी नए मतलब अच्छी वैरायटीज डेवलप की जा सकती हैं, यही बताया NCERT ने, ठीक। तो ये हो गया हमारा टिश्यू कल्चर और सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन वाला। तो ये हमारा तीसरा पेज था, ये दूसरा पेज था और ये पहला पेज था। हाँ, तो जो मैं टेबल बोल रहा था आपको बताने के लिए, वो टेबल मैं बता देता हूँ। ये टेबल थी, ठीक है। तो ये टेबल 9.1 और ये 9.2, पेज नंबर मैं आपको बता देता हूँ 174, 175, ठीक है। इस पे ये टेबल है। तो टेबल में आपको मैं टेबल इसको PDF में डाल दूंगा, ठीक है। तो PDF में ये टेबल होगी। तो टेबल में आपको क्या याद रखना है ये मैं बता दूं आपको पहले। टेबल में आपको याद रखना है कि कौन सी क्रॉप है, जैसे वीट है उसकी कौन सी वैरायटी है, जैसे वीट की वैरायटी हिमगिरी है, और उससे कौन से डिसीज से रेजिस्टेंस है, मतलब किस कौन सी डिसीज नहीं हो सकती उस वैरायटी में। तो लीफ एंड स्ट्राइप रस्ट और हिल बंट जो होती है वो हिम, हिमगिरी में नहीं हो सकती है, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंट टू डिसीज वाली क्रॉप्स है, मतलब डिसीज रेजिस्टेंस क्रॉप है। इसमें कोई भी क्रॉप की वैरायटी जो होगी वो किसी ना किसी डिसीज से, किसी ना किसी बीमारी से रेजिस्टेंट होगी, ठीक है। जैसे काउपी की एक वैरायटी है पूसा कोमल, जो कि बैक्टीरियल ब्लाइट से रेजिस्टेंट है। ये काउपी मैंने इसलिए लिखा, बताया क्योंकि ये पूछा गया है, NEET में आया था क्वेश्चन, ठीक है। तो ये आपको 9.1 वाली टेबल आपको याद रखनी है। PDF में इसका भी फोटो रहेगा, ठीक है। तो PDF में ये रहेगा।
फिर 9.2 वाली टेबल में आपको क्या याद रखना है कि कौन सी क्रॉप है, कौन सी उसकी वैरायटी है और कौन से पेस्ट से रेजिस्टेंट है। जैसे ब्रेसिका की जो वैरायटी है एक पूसा गौरव, ये एफिड से रेजिस्टेंस है, ठीक है। इसके अलावा ओकरा की जो वैरायटी है पूसा स्वर्णिम और पूसा ए फोर, ये शूट और फ्रूट बोरर से आ, मतलब रेजिस्टेंट है। तो ये पेस्ट वाले रेजिस्टेंस था, वो, वो जो पहले वाली टेबल थी यानी ये वाली टेबल, ये डिसीज से रेजिस्टेंस था। यहाँ डिसीज नहीं हो सकती थी, यहाँ पे ये वाले पेस्ट आ नहीं सकते, ये वाले इंसेक्ट जो होते हैं वो नहीं मतलब आएंगे इस, इस, इस वैरायटी पे। तो ये दोनों टेबल आपको ध्यान से अच्छे से याद करनी है, ठीक है। तो अच्छा एक बार मैं पढ़ देता हूं अगर आपको चाहिए तो। तो वीट की वैरायटी जो है वो हिमगिरी है, हिमगिरी जो है वो लीफ और स्ट्राइप रस्ट और हिलबर्न से रेजिस्टेंट है। ब्रेसिका की वैरायटी जो है वो पूसा स्वर्णिम है जिसको करण राई कहते हैं, ये व्हाइट रस्ट से रेजिस्टेंट है। कलीफ्लावर की एक वैरायटी है पूसा शुभ्रा और पूसा स्नोबॉल, जो कि black rot and curl blight black rot से आ, मतलब रेजिस्टेंट है। काउपी की पूसा कोमल वैरायटी है, बैक्टीरियल ब्लाइट से रेजिस्टेंट है। चिली की पूसा सदाबहार वैरायटी है और चिली मोज़ेक वायरस से, टोबैको मोज़ेक वायरस से और लीफ कर्ल से ये रेजिस्टेंट है, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंट टू डिसीज हो गई। इसके अलावा तीन आपको यहाँ याद रखनी है। ब्रेसिका जो है वो पूसा गौरव वैरायटी है उसकी और ये एफिड से मतलब रेजिस्टेंट है। फ्लैट बीन की variety Pusa same two, Pusa same three, ये दोनों जैसिड्स, एफिड्स और फ्रूट बोरर से रेजिस्टेंट है। ये सारे क्या है, इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है। ओकरा यानी भिंडी की वैरायटी पूसा स्वर्णिम और पूसा ए फोर है जो कि शूट और फ्रूट बोरर से रेजिस्टेंट है। तो ये दोनों टेबल आपको मैंने बता दी, ये दोनों टेबल आपको रट के आना है, ठीक है। एग्जाम्पल्स, ये जो वैरायटीज और एग्जाम्पल्स ये कई बार NEET में पूछे जाते हैं और ये इसी वजह से मतलब इस टाइप से पूछे जाते हैं कि मैच द कॉलम जो क्वेश्चंस होते हैं, मैच द कॉलम वाले क्वेश्चन इस पे बहुत आते हैं, ठीक है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही और उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा और लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर मन कहेगा तो, ठीक है। सब्सक्राइब रहता है तो थोड़ा अच्छा लगता है और ये चीज़ मतलब अजीब लगता है कि मतलब सत्तर परसेंट लोग सब्सक्राइब ही नहीं किए हैं और तीस परसेंट लोग सिर्फ सब्सक्राइब किए हैं, बाकी सत्तर परसेंट लोग आके देख के चले जाते हैं। अलग टाइप का रेशियो है, काफी अजीब रेशियो है, तो इसको चेंज करिए थोड़ा, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much. PDF जो है, PDF वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है, फ्री है, डाउनलोड कर लीजिएगा।